पहले लेक्चर में हमने देखा कि Sequnce क्या होती हैं और प्रोग्रेशन, और उनमें प्रोग्रेशन में A P, G P, H P। तो ए पी क्या होती है, arithmetic progression, उसके बारे में, उसकी प्रॉपर्टीज़ और जनरल टर्म निकालने के बारे में देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे कि जो टर्म्स होते हैं उनका सम सम कैसे निकाला जाए, और हम हर वीडियो में क्लियर करते हैं कि जो भी हम लोग टॉपिक यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं उन टॉपिक के हर कॉन्सेप्ट को हम लोग पार्ट वाइज डिवाइड करके रखते हैं और लास्ट तक हर टॉपिक को कम से कम सात या नौ लेक्चर तक ले जाते हैं। टॉपिक की लेंथ पे डिपेंड करता है और जो कॉन्सेप्ट और एज ए बिगनर के लिए टॉपिक्स बनाए जा रहे हैं, तो जो बिल्कुल बिगनिंग और बेसिक लेवल पढ़ रहे हैं उनके लिए है। तो हम लोग देखते हैं कि sum of n term of given A P, arithmetic progression दी गई है, उसके n पदों का योग। वैसे भी यहां पर S N, S two, S three अगर ऐसे ही डिनोट किया गया है तो एस फॉर सम, अब जैसे बोला जाएगा सम ऑफ थ्री टर्म, तो यहां पे गलत हो जाएगा, सम ऑफ थ्री टर्म गलत हो जाएगा, ठीक है। Sum of first three term ये सही है, शुरुआत के तीन दिए गए टर्म्स का योग, शुरुआत के दो पदों का योग, एस फोर शुरुआत के चार पदों का योग। तो एस एन का मतलब है शुरुआत से, तो शुरुआत में पहला पद, फिर शुरुआत में दूसरा पद, शुरुआत में तीसरा पद, और कितने पद, शुरुआत से एन पद का योग, total sum, the summation of T I. इसको हमने यहाँ पे इसलिए एक्सप्लेन किया कि चाहे ए पी हम लोग पढ़ेंगे, चाहे जी पी के बारे में पढ़ें, H P miscellaneous series, S N के फार्मूले चेंज होंगे। क्या चेंज होंगे? फार्मूले, बट कॉन्सेप्ट एक ही रहेगा। अब वो कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर कोई फार्मूला आपके पास नहीं है, कभी कभी ऐसा भी होगा कि अभी हमारे पास जो पर्टिकुलर प्रोग्रेशन है A P, G P, H P, उनके पट, उनके फार्मूले होंगे, और कुछ ऐसे होंगे जो जो मिसलेनियस होंगे जिनके फार्मूले हम लोग नहीं बना पाएंगे। तो उनका बेसिक कॉन्सेप्ट यही है कि शुरुआत से अप टर्म उठाइए और एन टर्म उठाइए, उनको टोटल कर दीजिए, समेशन मतलब टोटल। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, हम लोग देखेंगे sum of first term of n term of given A P. तो एपी का कंसिडरेशन, जब एपी के बारे में आप कंसीडर करते हैं, टर्म्स के बारे में कंसीडर करते हैं, तो बेसिक यही है कि पहला टर्म आप ए मानिए, दूसरा टर्म ए प्लस डी मानिए, तीसरा term a plus two d मानिए और एनवा term a plus n minus one d मानिए। अभी हमने बताया था कि एस एन अगर लिख रहे हैं तो शुरुआत से एन पदों का योग, तो इसका मतलब ये एन टर्म्स हमने लिए हैं, इन सबको क्या करना है, हमें ऐड करना है, जोड़ना है। तो हमने सारे टर्म लिए और हमने इनको ऐड कर दिया। अब हम देखें कि यहाँ पर कितने टर्म है, मतलब ये पहला टी वन है, ये टी टू है और ये टी थ्री है और ये जानिएगा कि टी एन। तो अगर किसी को फार्मूला टी एन का नहीं पता है तो उसका यहाँ रिवीजन हो जाएगा। टी थ्री निकालना और टी टू निकालना हो हम निकाल सकते हैं। अब देखा गया तो यहाँ से लेके यहाँ तक एन पद है, तो अगर हम इस पे ध्यान दें, सारे टर्म के इस टर्म पे ध्यान दें, ए ए ए ए, तो एन टाइम्स ए ऐड होगा तो एन ए हो जाएगा। एन टाइम्स ए ऐड होने पर क्या हो जाएगा, अब यहां पर तो कुछ है नहीं, यहां से शुरुआत हो रही, D two D three D, तो डी कॉमन हुआ, तो डी कॉमन हुआ तो यहां क्या हुआ वन, यहां टू, आगे थ्री, और जब यहां देखेंगे तो एन माइनस वन। ठीक है, अब एक formula summation n, summation n का मतलब होता है कि फर्स्ट एन नेचुरल नंबर है उनका सम। एक फार्मूला दिया जाता है n n plus one by two, शुरुआत के एन पदों, first n natural number, total of first n natural number. अगर summation of n minus one करोगे तो इन प्लेस ऑफ एन replace by n minus one. यहाँ रखेंगे तो एन माइनस वन आएगा, यहाँ रखेंगे n minus one plus one आएगा, बाई टू करेंगे तो हमारा आ गया n n minus one by, ठीक है। वो इसलिए किया गया कि देखिए ये first n minus one natural number का सम है, तो ये फार्मूला यही है, तो ये या ये कौन सा वाला, हाँ क्यों,
नीचे क्योंकि n minus one term n minus
हाँ यहाँ कितने टर्म है, N minus one, ठीक है। तो एन ए डी अब हमने यहाँ पर ड्राइव किया है n n minus one by two. तो अब ध्यान दें कि अगर हम दोनों से एन बाई टू कॉमन ले लें तो एन बाई टू कॉमन लिया गया तो टू ए आ जाएगा, क्या आ जाएगा टू ए, और यहाँ से एन बाई टू कॉमन हो ही चुका है n minus one into d.
n minus
तो हमने ये एन पदों के योग यानी S n of A P, sum of n terms of A P, first n terms of A P के फार्मूले को डिराइव कर लिया, ठीक है। अब हम लोग इसी पर आधारित क्वेश्चंस करेंगे। यहाँ पे एक बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक, बट अब एप्लीकेशंस को कैसे अप्लाई करेंगे, हो सकता है कि कुछ लोग बिल्कुल बिगिनिंग लेवल पे हों, तो इसलिए हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं। अगर यहाँ पे देखें तो ये डिफरेंस टू और सेवन में फाइव का है, और सेवन और ट्वेल्व में फाइव का है, ट्वेल्व और सेवनटीन में फाइव का, तो पाँच पाँच का अंतर है, अंतर समान है, इसका मतलब हाँ एपी है।
common difference
फर्स्ट टर्म इसका क्या है टू। कॉमन डिफरेंस जब भी निकालते हैं तो दूसरे पद को आप पहले पद से घटाइए, फाइव आ गया। अब हमें नाइनटीन टर्म्स का सम निकालना है, that means S nineteen, क्या निकालना है, नाइनटीन टर्म का सम निकालना, तो एन बराबर नाइनटीन दिया गया है, फॉर्मूला लगाएंगे n by two two a plus n minus one into d. Basically हमें यहाँ पे एन की जगह नाइनटीन रखना था, बट आगे रख देते हैं, तो nineteen by two, two into a two, और नाइनटीन से कम गया eighteen into d, common difference कितना है फाइव। तो आपको कैलकुलेट करना है, टू से देखो टू कैंसिल हुआ और ये नाइन हुआ, ठीक है, नाइनटीन और टू प्लस कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव, तो यह आ जाएगा नाइनटीन इंटू फोर्टी सेवन, तो टोटल कितना आएगा
बारह सौ पैंतीस
twelve
thirty five
twelve thirty five, ये ठीक। तो बिल्कुल बेसिक था, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो <clears throat> इस वाले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। उसने बोला कि sum of first hundred even natural numbers which are divisible by five. तो देखिए even natural number, even natural number, अब इवन नेचुरल नंबर का मतलब होता है numbers which divisible by two जो भी दो से डिविजिबल होंगे वो इवन होंगे, तो इसका मतलब इवन नेचुरल नंबर का मतलब दो से हो, और उसने बोला आगे पांच से भी हो, तो इसका मतलब दो और पांच दोनों से हो। तो ऐसे नंबर्स हमें नेचुरल नंबर ध्यान रखने जो दो से भी और, तो जब ऐसी हो दो से और पांच से हो तो इसका मतलब एल सी एम टू और फाइव। मेरी बात समझे, ठीक है। दो से हो, पांच से हो, दस से हो, दो पांच दस का एल सी एम, दो से हो, तीन से हो, चार से हो, तो दो तीन चार का एल सी एम, ठीक है, ये आएगा दस, ठीक है। तो कहने का मतलब ये था कि दो और पांच के बजाय आप ऐसे नेचुरल नंबर देखिए जो दस से हो, और ऐसे हंड्रेड लेने, कैसे लेने?
Hundred.
उसने बोला फर्स्ट हंड्रेड। फर्स्ट हंड्रेड का मतलब ये नहीं कि एक से लेके सौ तक में, इसका ये मतलब नहीं है। इसका मतलब है कि ऐसे हंड्रेड, तो पहला क्या होगा, दस से डिविजिबल वाला दस ही होगा, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी, ऐसे जाना है। तो फर्स्ट टर्म है हंड्रेड, कॉमन डिफरेंस अंतर कितना है टेन का, और नंबर ऑफ टर्म्स हंड्रेड है, सौ ऐसे, मतलब ऐसे कितने हैं हंड्रेड नंबर्स ऐसे और ले लेंगे।
Ten. सौ।
तो एस हंड्रेड चाहिए, शुरुआत कितने हैं सौ, तो hundred by two, two into eight, two into ten, hundred minus one, common difference ten. इसका आंसर आपको निकालना है केवल। तो जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे क्वेश्चंस में वेरिएशन कर रहे हैं। तो एक उन्हीं में से एक क्वेश्चन है कि sum of n terms of A P is this, वो आपको टेंथ टर्म निकालना है। सम दिया गया है, सम को हम लोग डिनोट करते हैं एस एन से। कैसे डिनोट करते हैं? एस एन दिया गया five n square minus three n, निकालना हमें है टी एन। क्या निकालना है? T N, ठीक। तो हम लोग अगर देखें कि टी एन कैसे निकालेंगे, एस एन दिया गया है, अगर हम लोग एस फाइव ले लें, क्या ले लें? तो बताया था शुरुआत में कि एस फाइव का मतलब है शुरुआत के
पाँच सौ।
पांच पदों का योग, फाइव टर्म्स का योग टोटल। और एस फोर का मतलब है शुरुआत के चार पदों का योग। अब अगर हम यहाँ पे S five minus S four करेंगे तो शुरुआत से चार टर्म हट जाएंगे, लास्ट टर्म बचेगा, ठीक।
ठीक है, तो इसी डेफिनेशन को देखो, यहां पर पांच का सम था और यहां पे चार का सम था, तो पांच के सम से चार का सम हटाया तो शुरुआत के चार चले गए, एक बचा। तो अगर टी एन के बारे में बात करें तो एन पदों के योग से, टोटल एन पदों हैं योग है, लास्ट टर्म बचाना है, तो लास्ट टर्म बचाने के लिए उसे पहले वाले एन माइनस वन पदों के योग को घटा दें, इससे हमारा क्या आ जाएगा टी एन।
एक कम
इससे पहले जो क्वेश्चन किया था उसका कैलकुलेशन आंसर में मिस्टेक है, इतना तो मुझे लगता है कि आप बैठे बैठे अगर उतार रहे हैं तो गड़बड़ है ना, उसका पचास पाँच सौ होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कैलकुलेशन किया है इन लोगों ने, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है। Five n square minus three n minus five n minus one का whole square minus three n minus one. ध्यान दें एस एन बराबर जैसे स्ट्रेट फॉरवर्ड दिया गया था कर लिया। एस एन माइनस वन का मतलब है कि एन की जगह क्या रखा, N minus one.
N minus one.
अब इसका हमें सॉल्व करना है, देखो इसको इसको साथ में ले लेते हैं, तो फाइव बाहर एन स्क्वायर और एन माइनस वन का होल स्क्वायर, यहाँ पे माइनस थ्री कॉमन लिया तो यहाँ एन बचा, माइनस थ्री लेने पे प्लस एन माइनस वन होगा ना।
Yes sir.
अब a square minus b square का फॉर्मूला लगाया तो ए प्लस बी तो n plus n minus one, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी तो n minus n plus one, ये पूरा ब्रैकेट क्लोज हुआ, ये इसी के लिए है, a square minus b square, a plus b a minus b minus, अब यहाँ पे थ्री कितना आ जाएगा भाई, हाँ इसको इसको अलग अलग किया था कि नहीं, हाँ टू एन माइनस वन।
Plus yes two n minus one. Yes sir.
अब टी एन देखें, देखिए एन से एन कैंसिल हो गया तो इसका काम तो वन हो गया, हट गया, टू एन ये आ गया टू एन माइनस वन, जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे
Common ले हाँ
तो टेन एन माइनस फाइव और इधर इधर मल्टीप्लाई कर दें six N और प्लस थ्री, तो टी एन बराबर four n minus two, ये हमारा टी एन आ गया।
minus six n plus three four n minus two
अब टी एन आ गया, समझे कि नहीं, जब आपके पास एक फार्मूला ही आ गया है, जब फार्मूला आ गया तो आप कुछ भी कर सकते हैं। टी एन निकालना है, टी टेन निकालना है, तो एन की जगह क्या रखेंगे, टेन रख देंगे, तो four into ten minus two, तो forty minus two thirty eight आ गया आंसर, ठीक।
thirty eight thirty eight.
मगर यहाँ पे कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं है, उस वाले को सही कर लें, ठीक। रियल लाइफ एप्लीकेशंस पे क्वेश्चन लेते हैं।
एप्टीट्यूड पे आधारित क्वेश्चंस होते हैं, बच्चे जो फॉर्मूला लगाना तो सीख जाते हैं, बट जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो थोड़ा सा वो कंफ्यूज हो जाते हैं, थोड़ा डरते हैं, स्किप करते हैं। देखते हैं, उसने बोला कि if you save rupees one today, आज आपने कितना रुपए सेव किया, एक रुपये बचाया, टू रुपीज नेक्स्ट डे, अगले दिन दो, थ्री the succeeding day, मतलब आगे, तो पहले दिन एक, फिर दो, फिर तीन, एंड सो ऑन, मतलब चौथे दिन चार, पांचवें दिन पांच, ऐसे आप करते चले जा रहे हैं, ठीक है। जैसे जैसे दिनों की काउंटिंग बढ़ती जा रही, रुपए रुपए की काउंटिंग भी बढ़ती जा रही। शुरुआत में एक से शुरुआत होगी और हर दिन एक एक रुपए का इंक्रीमेंट होता जा रहा है। Total saving in three sixty five days, ऐसे अगर वो पर डे इस तरीके से करता है तो तीन सौ पैंसठ दिनों में कितनी सेविंग होगी, ठीक। तो पहला टर्म क्या है हमारा, वन। आप जान रहे हैं कि पहले वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, ऐसे हुआ, तो डिफरेंस कितना है वन, तो common difference one. Number of days three sixty five, हमें टोटल करना है थ्री सिक्सटी फाइव में इतने दिनों में सेविंग, तो three sixty five by two, two into one, three sixty five minus one और डी वन, इसको जो आंसर कैलकुलेट होगा वही answer
Sixty six seven nine five.
six six seven nine five, ठीक है।
Six seven nine five five.
हमारी तरफ से, इनकी तरफ से ये आंसर आया, कैलकुलेशन है, आप भी कैलकुलेशन करें, मिस्टेक अगर हो भी जाती है तो आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट बराबर है, परफेक्ट है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े हम लोग, ठीक। तो एक क्वेश्चन लेते हैं लास्ट में, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा है, हो सकता है कि एग्जाम में काफ़ी बार आया हो। हाँ, तो देखते हैं क्या दिया गया इसमें। एस एन दिया गया है। एस एन क्या मतलब बेसिकली क्या किया उन्होंने, दो arithmetic progressions को लिया है, दो, और दोनों में खास बात है कि दोनों में एन टर्म्स हैं, मतलब वो अलग अलग दो ए पी कंसीडर किए तो उनका फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस अलग होगा, और उन दोनों का रेशियो, उन दो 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 ए पी ले ली गई और दोनों का सम किया गया, और दोनों में एन टर्म्स थे तो सम भी एन के पदों में आएगा, उनका रेशियो ये दिया गया, ठीक है। और आपको इस इंफॉर्मेशन से ग्यारहवें पद, जो ग्यारहवां पद होगा उसका ग्यारहवां और इसका ग्यारहवां, eleven term of first A P और eleven term of second A P, इनका रेशियो बताना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हम लोग देखते हैं एस एन ले लें और एस एन डैश ले लें, मतलब पहले वाले फर्स्ट एपी को एस एन से डिनोट कर रहे हैं, दूसरे सेकंड को एस एन डैश। दोनों में नंबर ऑफ टर्म्स एन है अभी माने। फर्स्ट टर्म यहाँ पे इसका ए वन मान लेते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स एन ही लिए गए, कॉमन डिफरेंस डी वन मान लेते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स एन ही है, मगर फर्स्ट टर्म को हम डिफरेंस कर देते हैं ए टू मान लेते हैं और कॉमन डिफरेंस भी अलग मान लिया, जिससे कि फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस, फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस के अंतर करने से दो एपी अलग अलग कंसीडर हो गई। ठीक है, वो रेशियो में दिया गया था seven n plus one upon four n plus twenty seven, हमें दिया ये गया है। ठीक है, लाना क्या है वो देख लेते हैं। T eleven upon T dash eleven ये लाना है। हमने बोला कि क्या दिया गया है, क्या लाना है, क्या आएगा, इतनी बातें क्लियर हो गई। अब कैसे आएगा वो मैं करूंगा, इतना आपको ध्यान देना है हमेशा कि इंफॉर्मेशन दी गई मतलब क्वेश्चन, आंसर पे फोकस करना है, मतलब ऑप्शंस, फिर कैसे आएगा ये प्रोसेस है, ये लास्ट का है। तो अब हम देखें ग्यारहवें पद का रेशियो पहले देख लेते हैं। तो ग्यारहवें पद का रेशियो जब करेंगे, ठीक है, तो हम जनरल एक एनवें पद का अगर रेशियो निकाल पाए तो ग्यारहवें पद का भी रेशियो निकाल लेंगे, किसी का भी रेशियो निकाल लेंगे। तो अगर इसको देखें तो एनवें पद का रेशियो क्या होगा, A one plus n minus one D one और A two plus n minus one D two होगा कि नहीं होगा?
N minus yes sir.
ये इंफॉर्मेशन हमें चाहिए। अगर ये इंफॉर्मेशन हमें मिल गई इसका रेशियो, तो ये तो फटाफट मिल जाएगा, मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा?
Yes.
हाँ, तो ये देख लेंगे, वो भी बाद में देखेंगे। तो अब ऐस इस इंफॉर्मेशन से कैसे इस पे पहुंचना है तो देखेंगे ये तो कट गया।
उसमें दूसरा आ जाएगा।
अब यहां पे हम क्या करें, दो कॉमन ले लें, तो A one plus n minus one by two D one, और टू कॉमन ले लिया तो A two plus
N minus one.
D two बराबर seven n plus one one four n plus twenty seven, इसको काट दिया। अब देखो अगर इस इसको इस तरीके से बनाना है हमें, कहने का मतलब ए वन देखो यहां पर भी ए वन, यहां पर डी वन, यहां पर डी वन है, बट एन माइनस वन की जगह n minus one by two है। ठीक है,
Yes.
समझे कि नहीं? तो ऐसा क्या करें या ऐसा यहां पे क्या रिप्लेस करें कि रिप्लेस करने के बाद इस फॉर्म में आ जाए वो,
इक्वल कर देंगे दोनों।
ठीक है। तो कंपेयर कराते हैं हम लोग, क्या करते हैं, इसको इससे कंपेयर कराते हैं। तो देखो ए वन से ए वन कंपेयर हो गया, डी वन से डी वन कंपेयर हो गया। तो कंपेयर करने के लिए ये इसके बराबर होना चाहिए कि नहीं, n minus one by two बराबर क्या होना चाहिए, N minus one, ठीक है।
Yes sir. N minus.
बात समझे कि नहीं?
Yes sir.
अब देखिए हम ये इसका था, बात समझे, और ये इसका था एन। अब हम इस ये जो एन है वो यही वाला एन है कि नहीं, और इसमें रिप्लेस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके एन के बराबर निकालेंगे कि नहीं, तो ये एन निकालेंगे हम, बात समझे कि नहीं, ये ध्यान रखना।
Yes sir.
तो इसके एन में हम रिप्लेस करने वाले हैं ना, तो ये इसका एन ये है, तो एन माइनस वन बराबर टू एन माइनस टू, मतलब ये इधर चला गया, इधर चला गया, तो एन बराबर टू एन माइनस वन हो गया।
Yes sir.
यानी कि इसके एन में एन की जगह क्या रख दें, To N minus one.
Two n minus one.
तो यहां पर भी रखे हैं, यहां पर जब यहां रखोगे आप बाय गॉड, तो जैसे आप रखोगे तो a one plus n minus one d one मिल जाएगा आपको, और a two plus n minus one d two. Calculation आप कर लीजिए, कर लीजिए आप यहां पर एन की जगह, अब देखो मैं करवा ही देता हूं, टू एन माइनस वन करोगे तो two n minus one minus one two n minus two हो जाएगा, टू से कट गया, ये आ जाएगा। जैसे ही ये रिप्लेस किया ये आ गया, इसका मतलब ये बन गया। तो अब यहां पे भी हम रिप्लेस करें, two n minus one plus one और four two n minus one plus one plus twenty seven. बस अब आपको भी ये हमने प्रोसेस दिखाया था, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो जो भी आपको दिया गया जैसे ये, तो आप n की जगह two n minus one direct रखिए। ये क्या बन गया, ट्रिक जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ट्रिक। ये अगर आपने यहाँ जो दिया गया है n पदों के योग का रेशियो, वहां पे अगर इसकी जगह ये रख देंगे तो nवा पद उसका रेशियो आ जाएगा, ठीक है। बस इसको सॉल्व करना है। तो जो इसको अभी सॉल्व किया तो ये निकाल लिया, और हमें n पदों के का रेशियो नहीं निकालना है, इलेवेंथ,
Yes sir.
तो n बराबर क्या रखेंगे, इलेवन, तो fourteen into eleven minus six और eight into eleven plus twenty three, ठीक है। तो कितना आएगा, ठीक है, तो one forty eight upon triple one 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 आ गया। तो यहाँ पे देखिए नौ तीस, ठीक। MaaRula Classes की ओर से बाय गॉड मैंने बहुत ही मन से यहाँ पर और पूरे प्रयास के साथ आपके सामने ये चीज़ें रखी। आपको किस लेवल तक समझ में आई तो एक आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि प्रॉपर कम्युनिकेशन होना चाहिए। कोई भी चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आती है, कहीं पर भी आपको कहीं दिक्कत लगती है या कुछ डिमांड है, तो आप वहाँ पे कमेंट बॉक्स में जाके उस चीज़ को आप रखिए इत्मीनान से। रिप्लाई अगर नहीं भी आता है तो हम लोग उसको कंसीडर करेंगे नेक्स्ट में और वो चीज़ों को हम लोग प्रोवाइड करेंगे। इस आशा के साथ कि आप जो भी पढ़ रहे हैं वो उन सब बातों को फॉलो कर रहे हैं और रेगुलरली उन चीज़ों को काम कर रहे हैं। और जैसे पढ़ना चाहिए मैंने बताया ही है कि आपको जब भी आप इस वीडियो को देखें तो वॉच करें, प्रॉपर वॉच करने के साथ साथ असाइनमेंट को भी या कोई टेक्स्ट बुक रख लें। और जैसे हमने, क्योंकि ये बात पॉसिबल नहीं है कि इतने सारे क्वेश्चंस कराए जाएं, एक बात और क्लियर कर दें कि ये <clears throat> real class नहीं है। जो क्लास यहाँ पे होती है उस क्लास का पार्ट नहीं है, ये रियल क्लास नहीं है, केवल आप लोगों के लिए, जैसे कि आप कॉन्सेप्ट पकड़कर आगे बढ़ पाएँ उसलिए कराया जा रहा है। तो ये थोड़ा सा प्रयास है, छोटा सा प्रयास है, आपको भी इसके साथ साथ प्रयास करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर हम सारी क्लास को यहाँ पर देखते हैं तो बहुत बड़ा बन जाएगा वीडियो, उसकी लेंथ बहुत बड़ी बन जाएगी। तो ये थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन है हमारे साथ भी, बट आप करिए और अच्छे मन से करिए। मुझे उम्मीद है कि कुछ लोग बहुत अच्छा करेंगे। ठीक है, इसी के साथ धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सेशन में या नेक्स्ट एपिसोड में आप जिस जो भी बोलें, ठीक है, आप उसका वेट करिए। ठीक है, हम भी वेट कर रहे हैं कि नेक्स्ट डे आए और कुछ आपको अच्छा दे पाए।